नमस्कार, मैं हूं नेहा परिहार और आपका स्वागत है हमारे इस खास कार्यक्रम LIVE WITH LANKESH में। आचार्य जी, आपका बहुत बहुत स्वागत है हमारे इस खास कार्यक्रम में।
धन्यवाद।
ज्योतिष शास्त्र में शनि के बाद राहु दूसरा ऐसा ग्रह है जो सबसे अधिक भयभीत करता है। हालांकि कम लोग इस बात को जानते हैं कि शनि क्रूर नहीं, न्यायप्रिय है। अगर आपके कर्म सही हैं तो आपको दुख नहीं पहुंचाते हैं, लेकिन राहु के साथ ऐसा नहीं होता है। इसकी दशा हर हाल में जातक को नुकसान पहुंचाती है। ऐसे में इसके बुरे प्रभाव से बचने के लिए हर रात एक आसान उपाय करना जरूर होता है। पहला सवाल आचार्य जी हम आपसे करेंगे कि किस तरह की बीमारियां होती हैं इस राहु काल की वजह से?
देखिए, सर्वप्रथम मैं आपको लोगों के मन में जो शंका होती है कि राहु के आधार पर बहुत सारी परेशानियां आती हैं, समय खराब होने लगता है, धन हानि होती है और तमाम तरह की चीजें राहु के कारण होती हैं। लेकिन राहु आपकी कुंडली के कौन से भाव में बैठा है यह सुनिश्चित कर लेना चाहिए। यदि राहु हमारे लग्न में बैठा हुआ है तो कहीं ना कहीं हमारी सोच को, हमारे बुद्धि को वो कहीं ना कहीं नुकसान पहुंचाता है। और यदि राहु हमारे चतुर्थ भाव में उपस्थित है और राहु की महादशा आ गई है तो आप ये समझिए कि कहीं ना कहीं हमारे भवन को, भूमि को, माता को और वैभव को हमारे नुकसान पहुंचता है। और अगर राहु हमारे लोअर बेल्ट में है, यानी कि षष्ठम भाव में है, सप्तम भाव में है, अष्टम में है, तो इस प्रकार से ये हमें पेट से जुड़ी हुई बीमारियां देता है, जिससे कई प्रकार के दुष्प्रभाव होते हैं। जब हमारे जातक का कभी भी पेट सही नहीं रहता और उसे बहुत प्रकार की बीमारियां होने लगती हैं, उसे क्रोध भी अधिक आता है और उसका पाचन तंत्र जो होता है वो भी गड़बड़ हो जाता है। इस प्रकार की समस्याएं राहु से जनित होती हैं और व्यक्ति को कई प्रकार से शारीरिक समस्याओं का सामना करना पड़ सकता है। तो ऊर्जा को ध्यान में रखते हुए तो राहु को शांत हमें करना बहुत जरूरी, बहुत छोटे-छोटे उपायों से राहु जो होते हैं वो शांत हो जाते हैं। अगर इस प्रकार से हम देखते रहें। जी
आचार्य जी, मैं आपको रोकना चाहूंगी, हमारे साथ एक कॉलर जुड़ चुकी हैं, संगीता महाराष्ट्र से। संगीता जी, अपना सवाल पूछिए, क्या जानना चाहती हैं आप?
गुरु जी चरण स्पर्श।
हाँ जी, प्रसन्न रहिए। राधे राधे
गुरु जी, मेरे लड़के का डेट ऑफ बर्थ है, उसका नाम है अंकित और उसका डेट ऑफ बर्थ है थ्री जीरो तीन नाइन्टी फोर।
जी।
और सवेरे का छः बजकर दो मिनट और चंद्रपुर महाराष्ट्र।
जी। ओके।
गुरुजी मुझे ये पूछना है कि अभी इसने एक नीति कॉलेज है मुंबई में, उसमें इंटरव्यू के लिए ट्राई किया है, तो उसमें इंटरव्यू होके इसका एमबीए के लिए दो साल की पढ़ाई के लिए आ, है और दूसरा कॉल आया है इसको भाभा रिसर्च सेंटर से जॉब करने के लिए, तो इसको जॉब करना चाहिए या पढ़ाई करना चाहिए और इसमें इसका सिलेक्शन नीति में होगा या भाभा में होगा?
हम्म, हम्म, हम्म। देखिए, अगर मैं आपकी पुत्री के नाम के आधार पर चर्चा करूँ तो उनका सूर्य जो है वो बहुत प्रबल है। रिसर्च के आधार पर अगर वो कहीं पर जाती हैं और वहाँ पर वो नौकरी करती हैं या कार्य करती हैं तो उनको अत्यधिक लाभ होगा। तो भाभा रिसर्च सेंटर में जाने का उनका जो प्रयास है वो सफल रहेगा और उनको प्रगति पथ पर आगे लेकर के जाएगा। वो वहाँ पर जाकर के अपनी पढ़ाई भी कर सकती हैं। इसलिए ये जो द्वितीय विचार है वो उसके लिए बहुत उत्तम है। इनको एक उपाय भी करना चाहिए। इनको चाहिए शुक्रवार के दिन ये एक चमेली का पेड़ लगा दें, चमेली के पुष्प का पेड़ लगा दें, जो इनकी प्रगति में सहायता करेगा और इनको उन्नति प्रदान करेगा और ये प्रगति पथ पर आगे बढ़ते चले जाएँगे। आपके पूरे परिवार के लिए बहुत बहुत शुभकामनाएँ और आशीर्वाद।
बनारस से हमारे साथ रीता गीता जुड़ चुकी हैं। गीता जी अपना सवाल पूछिएगा।
जी, मैं हम अपने बेटे के बारे में पूछना चाहते हैं।
जी,
जी।
मेरे बेटे का नाम अपूर्व शर्मा है।
जी।
वो नीट की तैयारी कर रहा है और उसका सरकारी कॉलेज मिल जाएगा।
हम्म। जी जी जी।
उनका समय बताएँ।
जी जी जी। देखिए, अपूर्व के नाम के आधार पर अगर मैं बात करूँ, केवल मैं उनके नाम के आधार पर चर्चा करता हूँ तो मुझे कहीं ना कहीं चंद्रमा से जुड़े हुए कुछ तथ्य प्राप्त होते हैं।
दिसंबर।
तो चंद्रमा से जुड़े हुए जो भी हमें तथ्य प्राप्त हो रहे हैं, उस आधार पर हमें कई सारी चीजें देखने को मिलती हैं। अगर वो नीट की तैयारी कर रहे हैं, गवर्नमेंट कॉलेज मिलने में उन्हें कोई भी छोटी मोटी परेशानी आ रही है तो उन्हें एक उपाय करना चाहिए जो इनको जुलाई तक सफलता प्रदान करेगा। इन्हें चाहिए कि ये किसी वृद्धाश्रम में जाकर के वहाँ पर इन्हें अनाज का दान करना चाहिए और उसके अलावा इन्हें चाहिए कि वे वहाँ पर वस्त्र का भी दान करें और एक पेड़ वे अवश्य लगाएँ। ऐसा करने से इनको सफलता प्राप्त होगी और ये प्रगति पथ पर आगे बढ़ते चले जाएँगे। आपके पूरे परिवार के लिए बहुत बहुत शुभकामनाएँ और आशीर्वाद।
आशा करते हैं कि आपको गीता जी आपकी समस्या का समाधान मिल गया होगा। और गुरुजी हम बात कर रहे थे राहु की, जिन जातक जिनकी जातक में क्या कहते हैं कुंडली में लक्षण क्या होते हैं राहु के?
देखिए, लक्षण की बात अगर हम आधार पर बात करें तो राहु और केतु बहुत ही क्रूर ग्रह कहे गए हैं और इनको ग्रह की संज्ञा नहीं दी गई, इन्हें छाया ग्रह कहा गया है।
तो जाहिर सी बात है, जब इनकी दशा या महादशा आएगी तभी जातक पर इसका प्रभाव पड़ेगा। उसके लिए एक बहुत ही सुदूर उपाय मैं आपको बताना चाहता हूं कि देखिए, उपाय से पहले मुझे इसके आपने लक्षण के बारे में बात की, तो लक्षण ये होते हैं कि जातक को क्रोध अधिक आता है, निर्णय लेने की क्षमता उसकी जो होती है वो शून्य होने लगती है और वो विकृत मानसिकता का हो जाता है, उसे क्रोध अधिक आता है, वो अपनी बात को ठीक से प्रेजेंट नहीं कर पाता, जानता बहुत कुछ है लेकिन वो उसको प्रेजेंट नहीं कर पाता, वो समझ सकता है हर चीज को लेकिन वो उसको समझा नहीं सकता। और उसके अलावा उसके मन में एक प्रकार का भय बना रहता है और एक इंफीरियरिटी कॉम्प्लेक्स बना रहता है, उसके अंदर एक हीन भावना बनी रहती है कि मैं जो ये कर रहा हूं ये सही नहीं हो रहा है और लोग जो कर रहे हैं वो कहां से कहां पहुंच गए, परंतु मैं आज जहां पर हूं वो मैं बहुत ही अच्छी स्थिति में नहीं हूं। तो एक कॉम्प्लेक्स आता है जिससे वो उलझन, परेशानी और टेंशन में रहने लगता है। तो इस प्रकार के लक्षण राहु की दशा में देखने को मिलते हैं। अच्छा, और जो व्यक्ति होता है यदि उसके नवम भाव से लेकर के द्वादश भाव तक राहु विराजमान है तो वे उसको जुए में, सट्टे में की ओर प्रेरित करते हैं और जो थोड़े से गड़बड़ काम होते हैं, जैसे कि जिसको हम लोग कहते हैं नंबर दो का व्यापार, उसकी तरफ व्यक्ति जो होता है वो प्रेरित होने लगता है। ये राहु के जो होते हैं वो लक्षण होते हैं।
जी आचार्य जी, एक हमारे साथ दर्शक जुड़ चुके हैं कमल कानपुर से। कमल जी अपना सवाल पूछिएगा।
सवाल यही है, हम पूछना चाहते हैं कि अभी समय हमारी तंगी बहुत चल रही तो क्या हमारे है क्या कैसा है, उसी विषय में हम पूछना चाहते थे।
जी, आपके नाम के आधार पर कमल जी मैं चर्चा करूं तो कहीं ना कहीं मिथुन से जुड़ी हुई लग्न हमको प्राप्त हो रही है, मिथुन राशि प्राप्त हो रही है जो कि बुध को इंडिकेट करती है। आपको चाहिए कि आप प्रत्येक बुधवार भगवान गणेश को दूर्वा की माला चढ़ाएं और उसके साथ कैथे का भोग अवश्य लगाएं। ऐसा लगभग पांच बुधवार करने से आपके जीवन में आर्थिक तंगी है या मानसिक परेशानियां हैं वे सब यथाशीघ्र दूर हो जाएंगी। ऐसे भगवान गणेश से प्रार्थना करते हैं। आपके लिए बहुत बहुत शुभकामनाएं और आशीर्वाद।
इसी बीच आचार्य जी एक कॉलर हमारे साथ राजस्थान से नटवर लाल जुड़ चुके हैं। नटवर जी अपना सवाल पूछिएगा, क्या जानना चाहते हैं आप?
सर मेरा बच्चा आईआईटी की तैयारी कर रहा है।
जी।
की जन्म तारीख है सत्रह दस सत्रह दस दो हजार एक।
ठीक है, टाइम क्या है इनका?
टाइम एक बज के पाँच मिनट पर।
ठीक है, नाम बताएं।
ऋतिक कलाल।
नाम पुनः बताइए।
ऋतिक कलाल।
ऋतिक कमल। देखिए, ऋतिक जी के नाम के आधार पर और जन्मतिथि के आधार पर अगर चर्चा करें तो इनका जो नवम भाव है वो कहीं ना कहीं थोड़ा सा कमजोर होता दिखाई दे रहा है, जो कि इनके भाग्य को कमजोर करता है।
आपके लिए एक बहुत ही उत्तम उपाय मैं आपको बताने जा रहा हूं। आपको चाहिए कि आप इनसे बृहस्पतिवार को एक केले का पेड़ लगवाएं और शनिवार को इनसे आप एक बरगद का पेड़ लगवाएं। इन उपायों को करने से बच्चे का जो जीवन है वो सफल होगा, उसको प्रगति की ओर जो रास्ते हैं वो खुलते चले जाएंगे और बच्चा जो है वो उन्नति की ओर अग्रसर हो जाएगा। आपके पूरे परिवार के लिए बहुत बहुत शुभकामनाएं और आशीर्वाद।
आचार्य जी, अगला आ, सवाल है कि जिन जातक के कुंडली में इसका प्रभाव ज्यादा होता है तो केवल नकारात्मक होता है, तो कैसे मतलब पता करेंगे?
देखिए, नकारात्मक और सकारात्मक दो प्रकार के प्रभाव हर चीज में होते हैं। Every coin has two sides, हर सिक्के के दो पहलू होते हैं।
जी।
तो यदि खराब है तो अच्छा भी होगा। तो अच्छा के लिए कई सारी चीजें हमें देखनी चाहिए कि यदि एकादश भाव में है तो वो उसको जुए में, सट्टे में, व्यापार में बहुत प्रगति कराते हैं। और व्यक्ति अगर कबाड़ से जुड़ा हुआ काम करता है, केमिकल से जुड़ा हुआ काम करता है, स्क्रैप जो भी चीजें, इनसे दवाइयों से जुड़ा हुआ व्यापार करता है, तो बहुत प्रगति राहु उनको दिलाता है, एक नेम फेम दिलाता है।
जी।
और जिन स्थिति पर पहुंचने के बारे में उन्होंने कभी सोचा भी नहीं होता है, उन उन स्थितियों पर वे व्यक्ति पहुंच जाते हैं, उन्हें बहुत सफलता हासिल होती है।
तो आ, किस तरह के कार्य करने चाहिए कि उसको सफलता हासिल हो?
देखिए, राहु की दशा अगर हमारी कुंडली में है तो उसको सकारात्मक है तो सकारात्मकता को बढ़ाने के लिए, और अगर नकारात्मक है तो उसकी नकारात्मकता को कम करने के लिए कई प्रकार के उपाय होते हैं। ऐसे व्यक्ति को भगवान शिव पर मट्ठा चढ़ाना चाहिए। उसके अलावा दही से शिवलिंग का लेपन करना चाहिए। धतूरा, बेलपत्र, अकौड़े के पेड़ के जो फल होते हैं, ये सारी चीजें चढ़ाने चाहिए। ऐसा करने से जो उसके नकारात्मक चीजें हैं वो कम होने लगती हैं और व्यक्ति आगे बढ़ने लगता है। सकारात्मकता को बढ़ाने के लिए हमें इत्र चढ़ाना चाहिए। इत्र के अलावा हमें नीले पुष्प चढ़ाने चाहिए और भगवान भोलेनाथ से प्रार्थना करनी चाहिए कि हे भोलेनाथ, जो जो भी हमारे जीवन में समस्याएं उत्पन्न हो रही हैं उनको यथाशीघ्र समाप्त करें और हमें उन्नति की ओर अग्रसर करें। तो इन छोटे छोटे उपायों को करने से, और कई लोग कहते हैं कि राहु अगर हैं तो हमें कहीं ना कहीं कष्ट मिलेगा, परेशानी होगी, तो उसको दूर करने के लिए <clears throat> उन्हें चाहिए कि वे भगवान शिव पर उन्हें आटे के सांप बना करके चढ़ाने चाहिए। ऐसा करने से जो राहु का प्रभाव होता है, जो बहुत ही नकारात्मक प्रभाव होता है, वो भी कम होने लगता है और जो सकारात्मक प्रभाव होता है वो बढ़ने लगता है।
जी।
तो इस प्रकार के उपाय जो होते हैं वो छोटे छोटे उपाय करने चाहिए जिससे व्यक्ति आगे बढ़ता जाए।
जी, हमारे साथ एक कॉलर जुड़ चुके हैं निखत कानपुर से। निखत जी, अपना सवाल पूछिए, क्या जानना चाहते हैं आप?
जी, पंडित जी से जानना चाहते हैं, आज जो काम करते हैं वो सब गलत हो जाते हैं और जो है बॉस हमारे हमें नाराज रहते हैं और डेली प्रेशर रहता है हमारे जिनमें क्या करें, पंडित जी से बताइए।
देखिए, जो भी समस्याएँ आपके जीवन में उत्पन्न हो रही हैं और आपके नाम के आधार पर मैं चर्चा करूँ तो आप ये समझिए कि कहीं ना कहीं शुक्र थोड़ा सा डिस्टर्ब है आपका, उससे आपको कुछ नकारात्मक प्रभाव आपको प्राप्त हो रहे हैं। तो आपको चाहिए कि आप शुक्रवार के दिन देवी मंदिर में जाकर के श्रृंगार का सामान इत्र के साथ में दान करें और सफेद पुष्प वाला कोई भी पौधा आप लगा सकते हैं, आप घर में लगा सकते हैं, किसी पार्क में लगा सकते हैं, किसी मंदिर में लगा सकते हैं। ऐसा करने से जो भी नकारात्मक प्रभाव शुक्र से जुड़े हुए आपके जीवन में उत्पन्न हो रहे हैं वे सब यथाशीघ्र समाप्त हो जाएंगे। आपके लिए बहुत बहुत शुभकामनाएं और आशीर्वाद।
निखत जी, उम्मीद करते हैं कि आपकी समस्या का समाधान आपको मिल गया होगा। और इसी बीच हमारे बीच एक कॉलर जुड़ चुके हैं विवेक कानपुर से। विवेक जी, अपना सवाल पूछिए।
सर जी को प्रणाम।
हाँ जी भैया, सदैव प्रसन्न रहे आप।
सर मुझे मुझे चुनाव लड़ना लोकसभा से और मैं हूँ। तो
आवाज
विवेक जी, आपकी आवाज हमें नहीं मिल पा रही है साफ।
सर मुझे बताइए क्या मैं अगली बार
विवेक जी, अपना सवाल फिर से पूछिए, आपकी आवाज नहीं मिल पा रही है।
लोकसभा से चुनाव संघर्ष किया मुझे तो
पुनः फोन कर लीजिए।
विवेक जी, आप एक बार फिर से पुनः फोन करिए, आपकी आवाज हमें नहीं मिल पा रही है।
टिकट नहीं मिल पाया।
अजय, इसी बीच एक कॉलर जुड़ चुके हैं अजय कानपुर से। अजय जी, अपना सवाल पूछिएगा।
हाँ जी मैडम, ये मैं अजय बोल रहा हूँ कानपुर से। मैं कोई भी
जी, सवाल पूछिए अजय जी।
हाँ जी मैडम, मैं कोई भी काम सोचता हूँ, मेरा कोई काम बनता नहीं है।
जी जी अजय जी, देखिए आपके लिए एक बहुत ही उत्तम उपाय मैं आपको बताने जा रहा हूं। आपको चाहिए आपके नाम के आधार पर मुझे कहीं ना कहीं बुध से जुड़ा हुआ एक ग्रह प्राप्त हो रहा है जो आपके काम को कहीं ना कहीं हर्डल लगा रहा है और राहु आपकी कुंडली में कहीं ना कहीं दशम भाव को भी पीड़ित कर रहे हैं। तो आपको चाहिए कि आप भगवान शिव पर बेलपत्र नमः शिवाय नमः शिवाय लिख करके चढ़ाएं। एक बेलपत्र पे आप नमः शिवाय लिख करके शिवलिंग पर अर्पित करें। उसके अलावा आपको सोमवार के दिन एक बेल के वृक्ष का रोपण करना है। आप उसे अपने घर में लगाएं, मंदिर में लगाएं या किसी पार्क में लगाएं। एक बेल का पेड़ आपको लगाना है सोमवार के दिन। ऐसा करने से आपको यथाशीघ्र आपके जीवन में होने वाली समस्याओं से निदान मिल जाएगा। आपके उज्जवल भविष्य के लिए बहुत बहुत शुभकामनाएं और आशीर्वाद।
फिलहाल वक्त चला है एक छोटे से ब्रेक का, हम जल्द हाजिर होंगे। हमारे कार्यक्रम में आपका फिर से स्वागत है और इसी बीच हमारे एक कॉलर जुड़ चुके हैं बदायूं से गुलशन जी। गुलशन जी, अपना सवाल पूछिए।
गुलशन जी से संपर्क हमारा टूट गया है किसी वक्त। गुरुजी, हम जानना चाहेंगे कि जिसकी मतलब जातक में कुंडली में ये राहु का दोष होता है उसे क्या उपाय करने चाहिए कि आ, आपको रोकना चाहूंगी आचार्य जी। हमारे साथ एक दर्शक जुड़े हुए हैं विवेक कानपुर से। विवेक जी अपना सवाल पूछिएगा।
से टिकट चाहिए थी।
विवेक विवेक जी आपकी आवाज हमें नहीं मिल पा रही है।
मेरी
विवेक जी आपकी आवाज हमें नहीं मिल पा रही है।
हेलो।
हाँ विवेक जी अपना सवाल पूछिए।
सर आवाज आ रही है?
हाँ जी आवाज आ रही है, आप अपना सवाल पूछिए विवेक जी।
सर मैं ये कहना चाह रहा था, अकबरपुर लोकसभा सीट से बहुत मैंने संघर्ष किया है, मुझे वहां से टिकट चाहिए थी, लेकिन जो है तो मुझे वहां से टिकट नहीं मिल पाई किसी कारणवश। मैं चाह रहा था वहां मुझे बसपा का प्रत्याशी बना दिया जाए, लेकिन मेरे साथ ये दुखद घटना हो गई कि मुझे वहां से टिकट नहीं मिल पाई। तो क्या मेरे ग्रह नक्षत्र और मेरा क्या मैं आपसे मैं जानना चाहूंगा।
देखिए विवेक जी, मैं आपको एक चीज बिल्कुल स्पष्ट बता दूं कि राजनीति में राहु का बहुत ही प्रबल योग होता है और आज हम लोग राहु पर ही चर्चा कर रहे हैं, तो कहीं ना कहीं आपको अपनी कुंडली पर थोड़ा सा विश्लेषण करना चाहिए, आचार्यों से विश्लेषण करवाना चाहिए और देखना चाहिए कि क्या कारण रहा कि आपको राजनीति में दखल देने का मौका नहीं मिल पाया। ईश्वर ने चाहा तो बहुत जल्द आपको राजनीति में कदम रखने का दोबारा मौका मिलेगा और आप बहुत अच्छे स्तर से राजनीति में दोबारा आएंगे। आपको एक काम करना चाहिए, सर्वप्रथम आपको जो भी मेहनत कश व्यक्ति हैं, जो भी पसीना बहाते हैं, यानी कि जो मजदूर होते हैं, लेबर जिन्हें कहते हैं, जो रिक्शे वाले होते हैं, ठेले वाले होते हैं, उन्हें आप सरसों में के तेल में बना हुआ भोजन कराइए। उसके साथ में आप उन्हें थोड़ा सा मीठा और एक पानी की बोतल दान में दीजिए। हर शनिवार आपको ऐसा करना है। ऐसा करने से आपके राजनीति के योग प्रबल होते जाएंगे और आपको बहुत जल्दी राजनीति में कदम रखने का और अपनी प्रतिभाएं दिखाने का, कौशल दिखाने का मौका मिलेगा। आपके लिए बहुत बहुत शुभकामनाएं और आशीर्वाद।
इसी बीच हमारे आ, क्या कहते हैं कॉलर जुड़ चुके हैं बदायूं से गुलशन जी। गुलशन जी अपना सवाल पूछिएगा, क्या समस्या है आपकी?
हाँ जी, मेरे चलते चलते काम रुक जाते हैं।
गुलशन जी, अगर हम आपके नाम के आधार पर चर्चा करें तो हमें कहीं ना कहीं सिंह राशि से जुड़ा हुआ तत्व प्राप्त होता है, जो कि कहीं ना कहीं सूर्य को इंडिकेट करता है। तो उसके लिए आपको एक बहुत ही उत्तम उपाय करना है। आपको चाहिए कि आप रविवार के दिन एक गुड़हल का पेड़ आपको लगाना है, या गुड़हल के अलावा आपको अगर आपको गुड़हल का पेड़ मिलने में समस्या हो रही है तो कोई भी ऐसा पेड़ ले लें जिसमें लाल रंग के पुष्प होते हैं, वो आप लगाएं। और उसके अलावा आपको भगवान सूर्य को तांबे के पात्र में जल डालें, उसमें थोड़ी सी लाल रोली डालें और उससे भगवान सूर्य को अर्घ दें। ऐसा करने से आपके कार्य में तीव्रता आ जाएगी और आप प्रगति पथ पर अग्रसर होंगे। आपके लिए बहुत बहुत शुभकामनाएं और आशीर्वाद।
इसी बीच हमारे एक और दर्शक जुड़ चुके हैं, शिवानी का, कानपुर से जुड़ चुकी हैं। शिवानी, अपना सवाल पूछिएगा, क्या जानना चाहती हैं आप?
हाँ सर राधे राधे, मैं शिवानी शर्मा हूँ।
राधे राधे जी।
सर मैं ये जानना चाहती हूँ इस समय धन की बड़ी समस्या चल रही है और आर्थिक स्थिति सही नहीं है।
जी तो शिवानी जी, आर्थिक स्थितियों को सुधारने के लिए आपको एक बात का विशेष ध्यान रखना चाहिए कि आपको शुक्रवार के दिन आपको एक चमेली के पेड़ का रोपण करना चाहिए और सफेद पुष्प से माता लक्ष्मी की पूजन कर, आपको करना चाहिए। और उसके अलावा यदि आप थोड़ा सा सक्षम हैं तो आपको चाहिए कि आप रात्रि में साढ़े नौ बजे के बाद सफेद रंग का आसन बिछा करके कनक धारा स्त्रोत का पाठ करें। ऐसा करने से आपके जीवन में उत्पन्न होने वाली आर्थिक समस्याएं यथाशीघ्र समाप्त हो जाएंगी और आपको प्रसन्नता होगी। ईश्वर आप पे हमेशा कृपा बनाए रखे। आपके लिए बहुत बहुत आशीर्वाद।
एक कॉलर हमारे साथ राजस्थान से अशोक जी जुड़ चुके हैं। अशोक जी, अपना सवाल पूछिए, क्या समस्या है आपकी?
आचार्य जी नमस्कार।
जी जी जी, राधे राधे जी।
मैं एक दुकान खोलना चाहता हूँ, कौन सी दुकान खोलूँ, बहुत परेशान हो गया।
अच्छा देखिए, राजेश नाम है इनका, अशोक।
अशोक।
अशोक जी देखिए, मैं आपको बताना चाहता हूं कि आपके नाम के आधार पर हमें जो राशि प्राप्त हो रही है वो कहीं ना कहीं सूर्य के तत्व से जुड़ी हुई है। तो आप अगर थोड़ा सा इस चीज का ध्यान दें कि आपका इंटरेस्ट किस फील्ड में है, उसके अलावा आपको जो कार्य करने चाहिए तो जो शिक्षा से जुड़ा हुआ कार्य आप कर सकते हैं, शिक्षा से जुड़ी हुई सामग्रियां, उसका अगर आप व्यापार करना चाहते हैं तो आप कर सकते हैं। उसके अलावा आप वस्त्रों का भी व्यापार कर सकते हैं। और अगर इन दोनों से हट के आप कार्य करना चाहते हैं तो आप भवन निर्माण का कार्य भी, जो उसमें जो लगने वाली जो सामग्री लगती है उसका भी आप काम कर सकते हैं, यानी कि बिल्डिंग मटेरियल, उसका भी आप काम कर सकते हैं, जो आपके लिए बहुत अच्छा होगा। आपके लिए बहुत बहुत शुभकामनाएं और आशीर्वाद।
आशा करते हैं अशोक जी आपको आपकी समस्या का समाधान मिल गया होगा और जैसे ही आचार्य जी ने बताया है वो आप करिए, आपको अवश्य लाभ होगा। फिलहाल वक्त चला है एक छोटे से ब्रेक का, हम जल्द हाजिर होंगे। एक बार ब्रेक के बाद फिर आप सभी का स्वागत है LIVE WITH LANKESH में और हमारे साथ एक कॉलर जुड़ चुके हैं राकेश कानपुर से। राकेश जी, अपना सवाल पूछिए, क्या जानना चाहते हैं आप?
राकेश जी अपना सवाल पूछिए।
संपर्क टूट गया लगता है सर।
लगता है संपर्क टूट गया है। हमारे साथ अगले कॉलर सतीश जुड़े हुए हैं सिकंदराबाद से। सतीश जी अपना सवाल पूछिए।
मैं सर इतना पैसे कमाता हूँ लेकिन पैसा नहीं बचता है। इसके बारे में उपाय बताओ।
जी जी जी। सतीश जी, आपके लिए एक बहुत ही उत्तम उपाय है। आपको चाहिए कि आप एक पीतल के कलश में कुछ एक या दो चांदी के सिक्के रखें और उसमें थोड़ा सा पवित्र नदी का जल भर करके रख दें और <clears throat> उसका जो कलश का मुख होता है उसे आप सफेद कपड़े से बंद कर दें। ऐसा उसको करने के पश्चात आप उसे किसी एकांत स्थान में रख दें और कुछ समय बाद आप देखेंगे कि आपके पास जो धन की समस्या है, धन का जो आवागमन है, उसका जो बैलेंस है वो बराबर हो गया। आपके लिए बहुत बहुत शुभकामनाएं और आशीर्वाद।
आचार्य जी, हम बात कर रहे थे कि जिन जातकों की राशि उसमें क्या कहते हैं कुंडली में ये दोष होता है, उसको क्या उपाय करने चाहिए कि सकारात्मक फल मिल सके उसे?
कुंडली में। देखिए, राहु का सकारात्मक फल प्राप्त करने के लिए व्यक्ति को कई प्रकार के उपाय करने चाहिए, जिसमें कि उसे सर्वप्रथम तो इस बात का ध्यान रखना चाहिए कि वो शिव जी की पूजा अधिक करे, क्योंकि शिव जी के पास सभी प्रकार की चीजों का हल है, सभी प्रकार की समस्याओं का हल है।
जी।
उसके अलावा उसे एक बात का हमेशा ध्यान रखना चाहिए कि अपने क्रोध को वो नियंत्रण में रखे। हालांकि ऐसा कर पाना बड़ा मुश्किल होता है, क्योंकि क्रोध को नियंत्रण में रखना ही राहु का सबसे बड़ा उपाय है।
जी।
क्योंकि राहु की जब महादशा, अंतर्दशा, प्रत्यंतरदशा या सूक्ष्मांतरदशा भी आती है तो व्यक्ति का क्रोध का जो लेवल होता है वो बहुत ही हाई हो जाता है। तो उसमें अपने क्रोध का नियंत्रण रखना चाहिए और उसके अलावा उसे तामसिक प्रवृत्तियों से बचना चाहिए। ये उसे मांस के सेवन से बचना चाहिए, उसे मदिरा के सेवन से बचना चाहिए और उसे यहां तक यदि संभव हो सके तो उसे कच्चे प्याज और कच्ची सलाद से भी बचना चाहिए। अगर ऐसा वो नित्य प्रति कर रहा है तो आप ये समझिए कि उसे कहीं ना कहीं पेट के रोग होने की संभावना अधिक हो जाती है। हो सकता है पेट में उसे अल्सर हो जाए या पेट में उसको अपच बहुत बढ़ जाए। इस प्रकार से बहुत सारी समस्याएं उसको होने लगती हैं। इसलिए उस व्यक्ति को हमेशा इस बात का ध्यान रखना चाहिए कि किसी भी प्रकार से यदि आपके लोअर बेल्ट में राहु है, यानी कि पांचवें भाव से लेकर के अगर आपके नवे भाव तक राहु विराजमान है, तो आपको किसी भी प्रकार से कच्ची सलाद का सेवन नहीं करना चाहिए, आपको मांस मदिरा का उपयोग नहीं करना चाहिए। तामसिक प्रवृत्तियां आपको नकारात्मकता, आप, आपकी कुंडली में होने वाले जो ग्रह हैं उनकी शुभता को कम करके नकारात्मकता को बढ़ा देंगी, उनका बल बढ़ा देंगी। तो इस प्रकार से हमें इन उपायों को करते रहना चाहिए, भगवान शिव की आराधना करते रहना चाहिए, जो कि हमें राहु की नेगेटिविटी से बचा करके उसकी शुभता प्रदान करता है, उसमें पॉजिटिविटी प्रदान करता है। इसलिए हमें अपनी ऊर्जा को सन्निहित करते हुए अच्छे काम करने चाहिए और 24 घंटे में एक बार हमें कोई ऐसा काम करना चाहिए जिसको करके लगे कि नहीं, मैंने आज किसी की कम से कम मदद करी।
जी।
हो सकता है कि कोई वो रिक्शे वाला हो, वो परेशान होकर के पीछे आ रहा हो, तो आपने थोड़ा सा धक्का लगा दिया तो वो आगे चला गया। तो इस प्रकार से आपको किसी मेहनत कश व्यक्ति की मदद करनी है, किसी अंधे आदमी को आपने रास्ता पार करा दिया, तो 24 घंटे में एक बार अगर आपकी राहु, आपको राहु की अशुभता को कम करना है तो 24 घंटे में एक बार आपको किसी परेशान व्यक्ति की मदद कर देनी है।
आचार्य जी, आपने बात की क्रोध की, तो वो कैसे कम किया जा सकता है, क्योंकि कुछ लोगों को बहुत ज्यादा क्रोध आता है।
देखिए, क्रोध कम करने का बहुत ही आसान उपाय है कि होता है, भगवान शिव का मंत्र है जो अक्सर हम लोग रुद्राभिषेक में सुनते हैं, ओम तन्मे मनः शिव संकल्प मस्तु, ओम तन्मे मनः शिव संकल्प मस्तु।
जी।
इस मंत्र का कई बार, मतलब अगर आपने इसको अपनी हैबिट में डाल लिया, अपनी आदत में आप ले आए, तो आप समझिए क्रोध आपका धीरे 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 कम होने लगेगा। और जातक को चाहिए कि वे चांदी के गिलास में पानी पिए। चांदी के गिलास में पानी पीने से जातक का क्रोध स्वतः ही कम हो जाएगा और वो प्रगति मार्ग पर प्रशस्त हो जाएगा, वो आगे बढ़ता चला जाएगा, उसकी ऊर्जा का समन्वयन हो जाएगा। तो इस प्रकार से छोटे-छोटे उपाय करके आप राहु की अशुभता को कम कर सकते हैं, आप प्रगति पथ पर आगे बढ़ते चले जाएंगे। तो ये है राहु को, राहु की उत्तेजना को कम करने के उपाय। उसके अलावा हमें एक बात का विशेष ध्यान रखना चाहिए, जिन भी व्यक्तियों की राहु की महादशा चल रही है उसकी शुभता को बढ़ाने के लिए उन्हें चाहिए कि वे प्रातःकाल उठें।
जी।
प्रातःकाल उठ करके उन्हें स्नानोपरांत ही कुछ खाना पीना चाहिए। कई बार ऐसा होगा, हो, देखा होगा कि मतलब और ऐसे व्यक्ति को होता कंटिन्यूअसली ये है कि वो व्यक्ति सुबह देर से उठेगा, उसके बाद उसका भोजन का कोई नियम नहीं होगा, हो सकता है स्नान के पहले ही वो कुछ खा ले। तो ये चीजें जो है वो राहु की नेगेटिविटी को बढ़ाती है और अपनी जो राहु की जो पॉजिटिविटी है उसको क्रिएट करने के लिए, उसको बढ़ाने के लिए हमें कई सारे उपाय करने चाहिए। मैंने जैसा कि बताया, भगवान शिव पर हमें मट्ठा चढ़ाना चाहिए और ओम तन्मे मना शिव संकल्प मस्तु का जाप करना चाहिए। अब बात आती है राहु के दान की।
आचार्य जी, हम रोकना चाहेंगे आपको।
जी।
हमारे साथ एक कॉलर सुरेंद्र कानपुर से जुड़ चुके हैं। सुरेंद्र जी, अपना सवाल पूछिएगा, क्या समस्याएं हैं आपकी?
पंडित जी राधे राधे।
राधे राधे जी।
हमारा सवाल है पंडित जी, हमारी शादी के एक साल होने वाले छब्बीस अप्रैल को, तो हमें उपाय बताइए कि हमारी दोनों, हम पति पत्नी दोनों अच्छे से और आगे भी अच्छे से जाएं।
जी। जी। बिल्कुल। देखिए, सर्वप्रथम तो आपके विवाह दिवस की आपको बहुत सारी शुभकामनाएं। आप अर्ध नारीश्वर की तरह, भगवान शिव पार्वती की तरह अपना जीवन व्यतीत करें और उन्नति की ओर अग्रसर रहें, ऐसे हम ईश्वर से प्रार्थना करते हैं। ऐसा आपको आशीर्वाद है। और आपके लिए एक बहुत ही उत्तम उपाय यह है कि आपको एक शिव गौरी रुद्राक्ष लेकर के आप जाएं और शिव मंदिर पर उसे जाकर के चढ़ा दें। आप सपत्नी जाएं और भगवान शिव का आपको शहद से, दूध से, इन दो चीजों से अभिषेक करना है। ऐसा करने से आपके जीवन में, आपके दाम्पत्य जीवन में प्रेम बढ़ेगा, सौहार्द बढ़ेगा और आप लोग एक दूसरे के प्रति प्रेरित रहेंगे। आपका एक दूसरे के प्रति अकूट प्रेम रहेगा। आपके उज्जवल भविष्य के लिए और आपके दाम्पत्य जीवन के लिए बहुत बहुत शुभकामनाएं और आशीर्वाद।
वक्त तो चला है एक छोटे से ब्रेक का, आप कहीं मत जाइएगा, हम जल्द हाजिर होंगे। ब्रेक के बाद स्वागत है आपका LIVE WITH LANKESH में। आचार्य जी, हम बात कर रहे थे दान की, आप बता रहे थे, तो हमारे दर्शकों को बताइए।
जी देखिए, दान के आधार पर बात करें हम तो तीन प्रकार से चीजें की जाती हैं। दान का जो महत्व होता है बड़ा ही विशेष महत्व होता है। तीन प्रकार से दान कैसे किया जाता है? एक जल का दान होता है, एक थल का दान होता है और एक वायु का दान होता है। तो जल का दान किस प्रकार से होता है? <clears throat> कुंडली में बारह भाव होते हैं, बारह भाव में बारह स्थानों पर राहु विराजमान होते हैं। अगर हम लग्न की बात करें, प्रथम भाव की बात करें, तो वहाँ पर राहु विराजमान होकर के हमारे बुद्धि और विवेक को कई गुना बढ़ाते भी हैं और उसमें नकारात्मकता भी कहीं ना कहीं से एंटर हो जाती है। यानी कि व्यक्ति की सोचने की जो क्षमता होती है वो कई गुना बढ़ जाती है, तो वो हर प्रकार की चीजों को बहुत ही ज्यादा डीपली सोचने लगता है। तो उसके सकारात्मक प्रभाव को बढ़ाने के लिए और नकारात्मक प्रभाव को कम करने के लिए हमें एक उपाय करना चाहिए। हमें चाहिए कि हम प्रत्येक शनिवार नौ मछली बहते हुए पानी में प्रवाहित कर दें। ऐसा करने से, ऐसा जो ये राहु के दान में इसकी विशेष महत्ता दी गई है, हमारा बुद्धि विवेक बहुत ही तेज होता है और हम प्रगति पथ पर आगे बढ़ते चले जाते हैं। द्वितीय भाव की अगर हम बात करें, जो हमारा सेकंड हाउस होता है वो हमारा वाणी वक्तव्य को सूचित करता है। तो हम अपने अपना वाणी वक्तव्य अच्छा रखने के लिए हमें क्या करना चाहिए, हमें अपना बैंक बैलेंस अच्छा रखने के लिए क्या करना चाहिए, हमें चाहिए कि हम अपने जितने भी सर्वप्रथम तो हमें अपनी जो हमारा द्वितीय भाव में अगर राहु विराजमान है तो हमें उससे संबंधित खान पान बिल्कुल नहीं करना चाहिए। मांस, मदिरा, तंबाकू, इन सब चीजों का सेवन हमारी वाणी को दूषित करता है और हमारे बनते हुए कामों को भी बिगाड़ देता है। इसलिए हमें राहु के अगर द्वितीय भाव में हमारा राहु है तो हमें इन चीजों से बचना चाहिए। अच्छा, वहाँ पर दान क्या होता है? हमें उड़द के पापड़ दान करने चाहिए। ऐसा दान करने से हमारे जीवन में जो राहु का प्रभाव है, जो नकारात्मक प्रभाव है, वो धीरे धीरे करके कम होने लगता है। तृतीय भाव की बात करें, जो हमारे पराक्रमेश होते हैं, तृतीय भाव हमारा पराक्रम का होता है।
जी,
पराक्रम भाव में अगर राहु विराजमान है तो हमें उसका बड़ा ही विशेष उपाय होता है। हमें अपना कॉन्फिडेंस लेवल बढ़ाने के लिए क्या करना चाहिए, अपनी ऊर्जा को बढ़ाने के लिए क्या करना चाहिए, तो जो हमारा आ, थर्ड हाउस है, तो थर्ड हाउस को मेंटेन रखने के लिए हमें एक बहुत ही छोटा सा उपाय करना चाहिए कि हमें हर बुधवार को हमें आम का पेड़ लगाना चाहिए। आम का पेड़ लगाने से हमारा पराक्रम बढ़ता है, हमारे राहु की शुभता बढ़ती है और उसकी अशुभता कम होती चली जाती है। चतुर्थ भाव की अगर हम बात करें, चतुर्थ भाव में हमारे पास बहुत सारी चीजें आती हैं, हमारे वाहन, भवन, भूमि, सुख और माता का भाव, ये पांच चीजें हमारे चतुर्थ भाव से देखी जाती हैं। चतुर्थ भाव में अगर राहु विराजमान है तो हमें एक काम करना चाहिए, हमें अपनी माता की सेवा पर्याप्त रूप से करनी चाहिए, जिससे हमारे जो राहु होते हैं वे प्रसन्न होते हैं। और हमें ऐसे में सफेद चीजों का दान उसमें काली चीज रख करके करना चाहिए। जैसे कि हम अगर दूध का दान करें तो उसमें एक दो तिल डाल दें, उसके बाद हम दूध का दान कर सकते हैं, जो कि हमारे लिए बहुत उत्तम होता है। पंचम भाव जी,
आचार्य जी, आचार्य जी एक कॉलर हमारे साथ राजस्थान से महेंद्र जी जुड़ चुके हैं।
अच्छा
महेंद्र जी अपना सवाल पूछिएगा, आपको क्या जानना है?
हेलो
हाँ महेंद्र जी अपना सवाल पूछिए, क्या समस्या है आपकी?
मैडम, मेरा मकान कब तक बनेगा? मैं सोच रहा हूँ मकान के लिए, तो कब तक बनेगा?
जी
जी जी महेंद्र जी देखिए, अगर मैं आपके नाम के आधार पर चर्चा करूं तो कन्या राशि वहां पर निकल करके आ रही है, जो कहीं ना कहीं बुध को इंडिकेट कर रही है। तो आपके लिए एक बहुत ही सुंदर सा उपाय है, आपको चाहिए कि आप एक रुद्राक्ष की माला शिव मंदिर में दान करें और उसके पश्चात आपको चाहिए कि आप एक बेल का वृक्ष शिव मंदिर में ही लगाएं, किसी शिवालय में ही लगाएं। अगर वहां पर स्थान नहीं है तो आप उसे गमले में रोपित करके भी वहां पर दान कर सकते हैं। ऐसा कर, ऐसा आप इन उपायों को करिए और भगवान भोलेनाथ से प्रार्थना कीजिए कि हे देवाधिदेव महादेव, हमारे जीवन में जो यदि मकान से संबंधी, जो घर से संबंधी जो प्रॉब्लम आ रही है, जो समस्या उत्पन्न हो रही है, उसे यथाशीघ्र दूर करें और भगवान शिव को प्रणाम कीजिए। ऐसा करने से आपके जीवन में जो मकान संबंधी समस्या है वो यथाशीघ्र दूर होगी और ईश्वर ने चाहा तो नवंबर तक आपका स्वयं का मकान होगा। आपके लिए बहुत बहुत शुभकामनाएं और आशीर्वाद।
महेंद्र जी उम्मीद करते हैं आपकी समस्या का समाधान आपको मिल गया होगा और आपकी टीवी स्क्रीन पर नंबर फ्लैश हो रहे हैं, आप उस पर कॉल करके अपनी समस्या का समाधान आचार्य जी से ले सकते हैं। आचार्य जी रहे थे दान की द्वितीय भाव के, पंचम भाव के।
पंचम भाव की, पंचम भाव की अगर हम बात करें तो पंचम भाव हमारा कहीं ना कहीं संतान और शिक्षा से जुड़ा हुआ होता है। तो संतान और शिक्षा से जुड़े हुए भावों को एक्टिवेट अगर हमें करना है, हमारी संतान अच्छी रहे, बहुत ही प्रगतिशील रहे, ऊर्जावान रहे और हमारी शिक्षा भी, जो शिक्षार्थी जातक हैं वो अपनी शिक्षा को बढ़ाना चाहते हैं, अगर वहां पर राहु विराजमान है तो उन्हें चाहिए कि वे शिक्षा से जुड़ी हुई सामग्रियों का दान करें। वे पेंसिल का दान कर सकते हैं, पुस्तकों का दान कर सकते हैं, कॉपियों का दान कर सकते हैं। उन व्यक्तियों को करें जिनको उसकी आवश्यकता होती है, जो गरीब हैं, जो आर्थिक रूप से कमजोर हैं, जो पुस्तक खरीद नहीं सकते, जो कलम खरीद नहीं सकते, उन्हें अगर आप इन चीजों का दान करेंगे तो आप निश्चित तौर पर सफलता की ओर अग्रसर हो जाएंगे। अब हम बात करते हैं षष्ठम भाव की, छठा भाव।
जी।
छठे भाव का राहु बहुत शुभ होता है। छठे भाव में अगर राहु है तो आप ये समझिए कि वो हमारे शत्रुओं का नाश करता है, ऋण ऋण का नाश करता है, रोग का नाश करता है। यानी कि छठे भाव की राहु को हमें पावर देने के लिए क्या करना चाहिए? छठे भाव के राहु को पावर देने के लिए हमें चाहिए कि हम देवी मंदिर में अनार का दान करें। हम किसी भी शनिवार को देवी मंदिर में जाएँ और प्रयास करें माता भद्रकाली के मंदिर में जाएँ और वहाँ पर अनार का दान करें। ऐसा करने से हमारे ऋण, रोग और शत्रु तीनों यथाशीघ्र समाप्त हो जाएँगे।
आचार्य जी, एक कॉलर मुंबई से जुड़ चुकी हैं, नेहा। नेहा जी, अपना सवाल पूछिएगा, क्या जानना चाहती हैं आप?
गुरुजी राधे राधे।
राधे राधे जी।
गुरुजी मेरे पति का नाम है दीपक और उनकी डेट ऑफ बर्थ है दो चार सिक्सटी थ्री
जी।
और दोपहर का दो बजकर फोर्टी फाइव मिनट और जन्म स्थान है मुंबई।
जी।
गुरुजी मुझे ये पूछना है कि एक ये प्राइवेट सीमेंट कंपनी में काम करते हैं तो इनको प्रमोशन कौन से साल में और कौन से महीने में मिलेगा?
जी।
क्योंकि मेहनत बहुत करते हैं गुरुजी।
जी जी जी। देखिए, अगर मैं उनके नाम के आधार पर चर्चा करूँ और जन्मतिथि के आधार पर चर्चा करूँ तो दशम भाव कहीं ना कहीं थोड़ा सा कमजोर होता दिखाई दे रहा है। आपके लिए एक बहुत ही सुंदर उपाय, जिस उपाय को करने से आप ये समझिए कि नवंबर के बाद इनका प्रमोशन बिल्कुल तय है और इनको बहुत अच्छी जगह इनको बैठने का मौका मिलेगा। इनको एक उपाय करना चाहिए कि इन्हें चाहिए कि ये शनिवार को किसी वृद्धाश्रम में जाएँ और वहाँ पर फल का वितरण करें और दवाइयों का वितरण करें, और अगर वो अनाज का भी वितरण कर दें तो बहुत अच्छी बात है। तो इन्हें प्रत्येक शनिवार इस उपाय को करना है। ऐसा करते रहने से इनके जीवन में जो भी दशम भाव से संबंधित जो समस्याएँ उत्पन्न हो रही हैं वे यथाशीघ्र समाप्त हो जाएँगी और इनकी, इनका जो प्रमोशन रुका हुआ है, जो ये मेहनत बहुत करते हैं और उसका फल नहीं मिल पा रहा, तो यानी कि शनि यहाँ पर पूर्ण रूप से भारी है। तो शनि को प्रसन्न करने के लिए हम वृद्धों की सेवा करें, उन्हें अनाज का दान करें, फल का दान करें और वस्त्रों का दान करें। ऐसा करने से इनको उन्नति प्राप्त होगी। आपके पूरे परिवार के लिए बहुत बहुत शुभकामनाएँ और आशीर्वाद।
लखनऊ से एक कॉलर अनिल जी जुड़ चुके हैं। अनिल जी, अपना सवाल पूछिए, क्या समस्या है आपकी?
सर जी मेरी शादी के पाँच छः साल हो गए हैं। मेरी पत्नी का जॉब की तरफ़ रुझान है तो उनका नाम पूनम यादव है तो उनको किस लाइन में जाना चाहिए?
देखिए, पूनम के नाम के आधार पर अगर हम चर्चा करें तो कहीं ना कहीं आप ये समझिए कि आ, हमें जो राशि प्राप्त हो रही है वो चंद्रमा से जुड़ी हुई राशि प्राप्त हो रही है और चंद्रमा कहीं ना कहीं आप ये समझिए थोड़ा सा डिजाइनिंग की तरफ भी रहता है, एजुकेशन की तरफ भी रहता है। और वो पूनम जी को चाहिए कि अगर वो शिक्षा के क्षेत्र में जा सकती हैं तो उनके लिए बहुत अच्छी बात है, वो टीचिंग लाइन में जाएँ, उनके लिए बहुत अच्छी प्रगति और सफलता उनका इंतजार कर रही है। तो उनको चाहिए कि प्रगति पथ पर आगे बढ़ने के लिए वे शिक्षा की ओर जाएँ, शिक्षा से जुड़ी हुई फील्ड को चुनें। और उसके अलावा उन्हें जो उपाय करना चाहिए, उन्हें चाहिए कि वे सोमवार के दिन उनको एक बेल के वृक्ष को लगाना चाहिए और उसके साथ में बृहस्पतिवार के दिन, क्योंकि वो शिक्षा के क्षेत्र में जा रही हैं, तो उनको बृहस्पति को भी स्ट्रांग करना है। बृहस्पतिवार के दिन उन्हें चाहिए कि एक केले के वृक्ष का रोपण करें। ऐसा करने से उनको यथाशीघ्र प्रगति मिलेगी। आपके लिए बहुत बहुत शुभकामनाएं और आशीर्वाद।
इसी बीच एक कॉलर उन्नाव से अनुपम जी जुड़ चुके हैं हमारे साथ। अनुपम जी, क्या प्रश्न है आपका, क्या जानना चाहते हैं आप?
जी, थोड़ा सा अपने करियर के बारे में जानना चाहता हूँ कि कब तक नौकरी मिलेगी मुझे।
अपना नाम पूरा बताएं आप।
अनुपम साहू।
अनुपम जी, अगर मैं आपके नाम के आधार पर चर्चा करूं तो आप ये समझिए कहीं ना कहीं पर मुझको कन्या लग्न प्राप्त हो रही है, तो जो कन्या लग्न है वो आपको तीव्रता थोड़ी सी कम प्रदान कर रही है। तो अपने कार्य में तीव्रता को बढ़ाने के लिए आपको चाहिए, बहुत एक छोटा सा उपाय मैं आपको बता रहा हूं जो आपको ये समझिए अगस्त के महीने तक सफलता प्रदान कर देगा। उसके लिए आपको चाहिए कि आप तुलसी के वृक्ष लगाएं और उसका दान भी करें। आपको ये समझिए कि 21 दिन लगातार एक तुलसी का पौधा लगाना है। 21 दिनों तक आपको ये समझिए 21वें दिन आपकी 21वीं तुलसी पूरी लग जानी चाहिए। इस प्रकार के उपाय करने से आपके जीवन में प्रगति आएगी और कार्य में तेजी आएगी। आपके लिए बहुत बहुत शुभकामनाएं और आशीर्वाद।
अनुपम जी, उम्मीद करते हैं आपकी समस्या का समाधान आपको मिल गया है और जैसा आचार्य जी ने बताया है आप वैसा करिए, जरूर आपकी जो समस्या है वो खत्म हो जाएगी। आचार्य जी, हम बात कर रहे थे दान की और हमने आपने बताया षष्ठम भाव के बारे में।
हम्म तो हम अगर छठे भाव की बात कर रहे थे तो छठे भाव का जो दान होता है वो बहुत ही विचित्र होता है। ऐसे में जो भी आ, हमारे सफाई कर्मी हैं, मैं आपको छठे भाव का दान, आठवें भाव का दान और बारहवें भाव का दान, ये तीनों दान मैं आपको एक साथ बताता हूं।
जी।
छह, आठ और बारह का जो दान होता है वो अगर यहाँ पर राहु हमारे विराजमान है तो हमें इस चीज का ध्यान रखना चाहिए कि हमें कहीं ना कहीं जो आ, हमारे सफाई कर्मचारी होते हैं, जो हमारे यहाँ पर नालियों को साफ करते हैं, उन्हें हमें मदिरा का दान करना चाहिए, उन्हें उसके साथ में भोजन का दान करना चाहिए। तो इन चीजों का दान करने से हमारे जीवन में शुभता बढ़ेगी और राहु के नकारात्मक प्रभाव कम हो जाएंगे। सप्तम भाव की अगर बात करें, अगर हमारे सप्तम भाव में राहु हैं तो आप ये समझिए कि व्यक्ति का दाम्पत्य जीवन कहीं ना कहीं प्रभावित होता है। सप्तम भाव में राहु होने से व्यक्ति का दाम्पत्य जीवन बहुत प्रभावित होता है और उसके पति या पत्नी से तालमेल आपस में नहीं बैठता, वैचारिक मतभेद होते रहते हैं या उसके पति या पत्नी का स्वास्थ्य खराब रहता है। तो इस भाव को उत्तम करने के लिए हमें चाहिए कि हम भगवान शिव पर जाकर के भगवान शिव का पंच तत्वों से उनका स्नान कराएं। दूध, दही, मट्ठा, घी, शहद, इन सब चीजों से हमें भगवान शिव को स्नान करा, कराना चाहिए। तत्पश्चात भगवान शिव पर इत्र लगाना चाहिए। सपत्नी जाए वहां पर।
आचार्य जी, एक कॉलर जुड़ चुके हैं नासिक से, आनंद जी।
जी
आनंद जी, अपना सवाल पूछिएगा, क्या जानना चाहते हैं आप?
मैं अपने बच्चे के विषय में जानना चाह रहा हूँ।
जी।
बच्चे का डेट ऑफ बर्थ है इक्कीस पाँच दो हज़ार तीन और सुबह सुबह के सात बजकर पंद्रह मिनट पे
जी। जी
जी।
और स्थान हाजीपुर है।
जी।
और बच्चे का मैं करियर के विषय में जानना चाह रहा हूँ कि बच्चा किस क्षेत्र में जाना चाहेगा। आईआईटी का मैं प्रिपरेशन करा रहा हूँ, बच्चा टेंथ में का एग्जामिनेशन दिया है। अभी मैं जानना चाह रहा हूँ कि आईआईटी क्रैक करेगा क्या, उसका कैसा रहेगा भविष्य।
देखिए बच्चे का नाम क्या है?
अपूर्व अपूर्व त्रिवेदी।
जी, अगर हम इनके नाम के आधार पर चर्चा करें और इनकी जन्म तिथि के आधार पर चर्चा करें तो दो चीजें निकल करके आ रही हैं। बच्चा पढ़ने में तो ठीक है, कई सारी चीजें भी अच्छी हैं, लेकिन कहीं ना कहीं बच्चे का मन जो है वो बहुत शीघ्र विचलित हो जाता है। और बच्चा आपका ऊर्जावान है और जिस प्रकार से आपने बताया कि वो आईआईटी की तैयारी कर रहा है, और हम ऐसी ईश्वर से प्रार्थना करते हैं और ऐसा पूरा आशीर्वाद भी है हमारा कि बच्चा आपका आईआईटी एग्जाम को क्रैक करे और उन्नति की ओर अग्रसर हो। उसके लिए आपको एक उपाय करना चाहिए। आपको चाहिए कि आप अपने बच्चे से प्रत्येक बृहस्पतिवार बरगद का और प्रत्येक शनिवार पीपल का एक वृक्ष, ये आपको चार हफ्तों तक लगातार लगवाना है। ऐसा करने से उसके जीवन में सकारात्मकता उत्पन्न होगी और जो भी नेगेटिविटी है वे यथाशीघ्र समाप्त हो जाएंगी। आपके पूरे परिवार के लिए बहुत बहुत शुभकामनाएं और आशीर्वाद।
आचार्य जी, एक कॉलर हमारे साथ जयपुर से महेंद्र जी जुड़ चुके हैं। महेंद्र जी, अपना सवाल पूछिए, क्या जानना चाहते हैं, क्या है समस्या आपकी?
जी हमारा मकान कब तक बनेगा?
महेंद्र जी, आवाज पूरी नहीं आ पाई। चलिए महेंद्र जी, अगर हम आपके नाम के आधार पर चर्चा करें तो आप ये समझिए कि कहीं ना कहीं आपके थोड़े से भवन के आधार पर आपका जो चतुर्थ भाव है वो उसमें शुभता थोड़ी सी कम है। तो आपको चाहिए कि आप किसी अनाथ आश्रम में जाएं और अनाथ आश्रम में जा करके आपको वहां पर जो भी छोटे शिशु हैं उनके उनके लिए आपको भोजन की पर्याप्त व्यवस्था महीने में एक बार तो करनी ही करनी चाहिए। और उसके साथ आपको चाहिए कि आप एक वट वृक्ष का रोपण करें। ऐसा करने से आपके जीवन में जो भवन संबंधी समस्या है वो यथाशीघ्र दूर होगी। और जो ग्रहीय कैलकुलेशन है उसके आधार पर अगर हम देख रहे हैं तो ये आप समझिए अक्टूबर महीने के अंत तक आपका मकान बनना प्रारंभ हो जाएगा। आपके लिए बहुत बहुत शुभकामनाएं और आशीर्वाद।
फिलहाल वक्त तो चला है एक छोटे से ब्रेक का, हम जल्द हाजिर होंगे। ब्रेक के बाद स्वागत है आपका हमारे इस खास कार्यक्रम LIVE WITH LANKESH में। आचार्य जी, हम जान रहे थे आपसे दान के विषय में और कॉलर्स इतने हैं कि हम अपनी बात पूरी नहीं कर पा रहे हैं।
देखिए, हम लोग जो भी बात कर रहे थे अभी तक हम लोगों ने सप्तम भाव के आधार पर बात करी, तो हमें इस प्रकार से अपने पति या पत्नी के साथ में जाकर के भगवान शिव का अभिषेक करना चाहिए। और अब हम बात करते हैं, क्योंकि अष्टम भाव के उपाय के बारे में तो मैंने आपको बता दिया था, अब हम बात करेंगे नवम भाव के उपायों के बारे में।
जी।
अपने भाग्य की वृद्धि के लिए हमें क्या करना चाहिए?
क्योंकि अगर वहाँ पर राहु बैठे हैं तो कहीं ना कहीं हमारे भाग्य को दूषित करते हैं। हमें अगर अपने भाग्य को बढ़ाना है तो उसके लिए हमें कई सारे उपाय करने चाहिए। हमें चाहिए कि हम शनिवार के दिन एक बरगद के वृक्ष को लगाएँ और उसमें नित्य प्रति मीठा जल चढ़ाएँ। ऐसा करने से हमारे जीवन में जो नवम भाव से संबंधित, जो भाग्य से संबंधित जो समस्याएँ हैं, वे यथाशीघ्र समाप्त हो जाएँगी। और उसके अलावा हमें चाहिए कि हम जो भी हमारे पूर्वज हैं उनके नाम की जो पहली रोटी है उसको निकालें और उसे गौ माता को खिलाएँ। ऐसा करने से हमारे भाग्य में वृद्धि होगी, हमारी ऊर्जा में वृद्धि होगी और हम जिस काम में हाथ लगाएँगे उसमें हमें सफलता ही सफलता हासिल होगी।
हमारे बीच एक कॉलर बनारस से जुड़ चुके हैं, प्रभाकर जी। प्रभाकर जी अपना सवाल पूछिएगा, क्या जानना चाहते हैं आप?
जी मैं मुझ पर जो अभी लोन्स हैं काफ़ी बढ़ते जा रहे हैं, वो कम नहीं हो पा रहे, उसे कम करने के लिए क्या करना पड़ेगा हमको?
जी प्रभाकर जी, देखिए कर्ज की समस्या बहुत बड़ी समस्या होती है। यदि जो व्यक्ति कर्ज में एक बार फंस गया तो ये एक ऐसा भंवर है कि व्यक्ति इसमें उलझता ही चला जाता है। इससे मुक्ति पाने के लिए हमें चाहिए कि हम प्रत्येक बृहस्पतिवार मक्खन और मिश्री का भोग भगवान विष्णु को लगाएँ और उसके पश्चात गजेंद्र मोक्ष का पाठ, एक पुस्तक आती है छोटी सी गजेंद्र मोक्ष, उस पुस्तक का पाठ आप स्वयं करना चालू करें और भगवान विष्णु से प्रार्थना करें कि हे भगवान विष्णु, जिस प्रकार आपने ग्राह के मुख से हाथी का पैर छुड़वा दिया था और उसको समस्या से निजात दिलाई थी, उसी प्रकार हमारे जीवन में भी समस्याओं से हमको मुक्त कीजिए और हमें कर्ज मुक्त कीजिए। ऐसा करने से, ऐसा कम से कम सात बृहस्पतिवार लगातार आप करते रहेंगे। बृहस्पतिवार से प्रारंभ करके सातवें बृहस्पतिवार तक लगातार आपको गजेंद्र मोक्ष का पाठ, मक्खन और मिश्री का भोग लगा करके करना है। आपके जीवन में उत्पन्न होने वाली समस्या यथाशीघ्र समाप्त हो जाएंगी। आपके लिए बहुत बहुत शुभकामनाएं और आशीर्वाद।
आचार्य जी, दान की बात हो गई हमारी, और हम जानना चाहेंगे जैसे कुछ बच्चे होते हैं वो अपने घर से दूर रह के पढ़ाई करते हैं और जब उन पे ये राहु की राहु का जो काल है वो चलता है तो काफी डिस्टर्बेंस होती है, तो उन्हें क्या करना चाहिए?
देखिए, जो भी हमारे शिक्षार्थी जातक हैं उनके जीवन में जब ये राहु की दशा होती है तो शिक्षा में बड़े ही बुरे प्रभाव पड़ते हैं।
जी।
व्यक्ति ना चाहते हुए भी ऐसी गलती कर बैठता है जो उसके करियर के लिए बहुत बड़ी बाधक होती है। वो नहीं करना चाहता लेकिन उसके बाद भी उससे गलतियां हो जाती हैं। तो उसके लिए बहुत ही अच्छे उपाय मैं आपको बताना चाहूँ। जो भी हमारे शिक्षार्थी जातक हैं वे प्रत्येक शनिवार मूंग दाल के पकौड़े बना करके छोटी छोटी पकौड़ियां बना लें और उसके बाद वो बकरे को खिलाएं। ऐसे कोई बकरे देख लीजिए जो बकरा होता है वो राहु की दशा को बहुत बहुत तीव्रता से शांत करता है, तो हमें बकरे को ऐसे मूंग दाल से बनी हुई चीजें खिलानी चाहिए। अगर हम उसकी पकौड़ी बना करके नहीं खिला पा रहे हैं तो हम मूंग की दाल को थोड़ा सा भिगो लें, थोड़ा सा गीली कर लें और उसे अपने हाथों से बकरे को खिलाएं। ऐसा करने से जो भी हमारे शिक्षार्थी जातक हैं उनके जीवन में जो कष्ट उत्पन्न हो रहे हैं, जो गलतियां हो रही हैं, जो उनके करियर के लिए अत्यधिक हानिकारक, उसको कम करने के लिए वे अपने प्रगति को बढ़ाने के लिए इस उपाय को करें तो उनके जीवन में जो भी समस्याएं उत्पन्न हो रही हैं वे यथाशीघ्र समाप्त हो जाएंगी और वे सभी प्रगति पथ पर अग्रसर होंगे।
हमारे बीच एक कॉलर सावित्री जुड़ चुकी हैं बनारस से। सावित्री जी अपना प्रश्न पूछिएगा, क्या जानना चाहती हैं आप? सावित्री जी क्या जानना चाहती हैं आप?
हम्म।
आ, किसी कारणवश इनसे संपर्क नहीं हो पा रहा है। हमारे साथ प्रशांत आगरा से जुड़ चुके हैं। प्रशांत जी अपना सवाल पूछिए, क्या जानना चाहते हैं आप?
हाँ मेरी बेट है ना डेट ऑफ बर्थ दो दो नाइन्टी टू है दो फरवरी नाइन्टी टू।
जी। हम्म।
और है ना डेट ऑफ टाइम है साढ़े दस बजे सुबह का।
जी।
तो हाँ तो है ना कैरियर वगैरह सब ठीक है लेकिन इसकी शादी कब तक होगी कब तक शादी का ये वो है?
देखिए प्रशांत जी, शादी के बारे में अगर आप बात करें तो विवाह के जो योग बनते दिखाई दे रहे हैं वो थोड़ा सा अभी कहीं ना कहीं कुछ समस्याओं से पीड़ित है, क्योंकि सप्तम भाव जो है वो मंगल और शनि दोनों से दृष्ट है, तो इस प्रकार की समस्याएं थोड़ी सी उत्पन्न हो रही हैं। आपको चाहिए कि आप भगवान शिव पर दूध में केसर डाल करके प्रत्येक सोमवार चढ़ाएं और उनसे प्रार्थना करें कि हे भगवान शिव, हमारे जीवन में सप्तम भाव से जुड़ी हुई जो समस्याएं हैं उन्हें यथाशीघ्र दूर करें। इस उपाय को करने से आपके जीवन में विवाह संबंधी जो भी समस्याएं हैं वो यथाशीघ्र दूर होंगी। आपके लिए बहुत बहुत शुभकामनाएं और आशीर्वाद।
आशा करते हैं प्रशांत जी आपकी समस्या का समाधान आपको मिल गया होगा। और वक्त हो चला है विदा लेने का। और आचार्य जी आपने अपना कीमती समय हमारे दर्शकों को और हमको दिया और उनकी समस्याओं को आपने सुना और समाधान बताया, उसके लिए बहुत बहुत धन्यवाद।
जी धन्यवाद।
हम फिर मिलेंगे आपसे किसी नए विषय के साथ, तब तक मुझे दीजिए इजाजत। नमस्कार।